भारती परंपराओं के अनुसार स्राद एक महत्वपून अनुष्ठान है यह दिवांगत पूर्वजों की आत्माओं के सम्मान के लिए किया जाता है हिंदू संस्कृती में पित्र पक्षियसराद के दोरान पशू और पक्षियों को खिलाना बहुत ही शुब माना जाता है और इसका बहुत अधिक महत्व होता है ऐसी माननेता है कि यह शुबकारे दुख को दूर और सौभाग में ब्रद्धी करता है जैसे कि वेदों या सास् माना जाता है कि पक्षियों और जानवरों को खिलाने से आपकी कुंडली में ग्रहों के दुषप्रभाव से बचने में मदद मिलती है और आपके अच्छे कर्मों में इजाफा होता है हिंदू धर्मी के अनुसार पक्षि और जानवर कई देवी देवताओं के बाहन के तो वे आपके पितरों से जुड़े संकेत देता है यदि आपने अपने पितरों के लिए भोजन का अंश निकाला है और वे उसे खा लेते हैं तो समझ लीजे कि वे भोजन आपके पितरों को प्राप्त हो गया है उनसे वे प्रसन्य होते हैं और आपके घर में खुशहाली आती है, धन व्रद्धी होती है, कववा आपके लिए भोजन को नहीं खाता, तो वे अपने पितरों को प्राप्त नहीं होता है, अत्रप्त और नाखुश पितर होकर श्राप देते हैं, गाए, हिंदू धर्मे में गाए एक पवित्र और पूज हो जाता है, यह संकेत उसको प्रसन होने का संकेत देते हैं, कुट्ता पितर पक्ष में पितरों तक भोजन पहुचाने के लिए उनकी तिथी पर आ जाता है, इससे पितरों की आत्मा त्रिप्त होती है, और वे अपने वन्श को खुशहाली का आशिरवाद भी देते हैं, च तो आपको मेरे द्वारा दी गए जानकारी कैसी लगी जरूर।